हेलो स्टुडेंट्स आज हम लोग नया चेप्टर शुरू कर रहे हैं तो पहली इस चेप्टर के बारे में थोड़ा इंट्रोडक्शन आपको दे दू जैसा कि नाम लिखा है linear equation in two variable linear equation in one variable class H में आपड़ चुके हो यहाँ पर two variable की बात हो रहे हैं तो पहली इसकी definition देख लो जहां से सुन लो an equation of the form ax plus by plus c equal to zero where a, b, c are real numbers a, b, c क्या है a is the coefficient of x b is the coefficient of y and c is the constant term a, b, c are real numbers a and b both are not equal to zero a और भी zero नहीं हो सकते हैं जो की coefficient of x and y है is called linear equation in two variable तो उसको हम linear equation in two variable कहेंगे तो जहां रखना है कि अगर दो variable की equation है तो उसमें x और y दोनों मौजूद होने चाहिए दोनों के coefficient 0 नहीं होने चाहिए c 0 हो सकता है c के बारे में हमने नहीं कहा है हमने कहा है a और b 0 नहीं हो सकते हैं क्योंकि यह coefficient of x and coefficient of y है कुछ एक्जामपिस मैं आपको लेता हो जैसे 2x plus 3y plus 4 is equal to 0 या x minus y minus या plus 5 is equal to 0 यह दोनों linear equation student कभी कभी इसी equation को जैसे यह वाली equation इसको ऐसे भी लिख सकते है 2x plus 3y is equal to minus 4 equal के उस साइड में लिखा तो भी कोई दिक्कत नहीं चाहिए इस साइड में लिखा रहा है या उस साइड में लिखा रहा है दोनों की meaning सेम है इसको भी ऐसे लिखा मिल सकता है 2x minus y equal to minus 5 उधर plus हो या minus हो अब students एक equation मैं और लिख रहा हूँ यह first था यह second हुआ यह third है 2x plus 5y is equal to 0 अब जहांस देखिए इसमें c वाला term है नहीं c वाला term 0 हो चुका है तो कोई बात नहीं इस इस आल्सो linear equation अब हम कुछ linear equation की बात और करते हैं suppose that it is written as x by 4 plus y by 3 plus 5 is equal to 0 students यह भी linear equation है यह देखने से लग रहा है कि यह इस form में नहीं है लेकिन धहां से देखो 1 by 4x plus 1 by 3y plus 5 is equal to 0 यहां a की value 1 by 4 b की value 1 by 3 और c के place पर 5 लिखा है तो यह भी linear equation into variable ही हुआ confusion अब हम आपको बात करेंगे कौन से linear equation नहीं है जैसे मैंने यहां पर example 4 दिया है तो example 4 से मिलता जोलता है example 5 लिख रहा हूँ कि 4 by x plus 3 by y plus 5 equal to 0 उसे से मिलता जोलता है लेकिन यह linear equation into variable नहीं है क्योंकि यहां पर देखेंगे कि x और y जो है denominator में चला गया और अब उपर करेंगे तो x की power minus 1 हो जाएगा y to the power minus 1 हो जाएगा मतलब कि यह देखने से लग रहा कि linear equation जब यह है तो यह भी हो सकता है लेकिन it is not a linear equation यह linear equation नहीं है एक और एक्जाम्पिल में देखता हूँ 2x plus 5 और minus 5 is equal to 0 अब students इसको ध्यान से देखना है कि यह linear equation तो है but linear equation in two variable नहीं है not linear equation in two variable यह linear equation in two variable नहीं क्योंकि इसमें y वाला variable गाएगा एक और एक्जाम्पिल में आपको दे रहा हूँ 2x plus 3y is equal to 5xy अब आप कहें कि सर यह तो बिल्कुल उसी तरीके से लिखा गया है जैसे आपने यहां समझाया था यह वाला कुश्य student यहां देखना पड़ेगा कि 2x plus 3y तो ठीक है लेकिन 5 के साथ जो xy लग गया है यह सी constant होता पूरा constant होना चाहिए variable उसके साथ नहीं होना चाहिए इसका मतलब हुआ कि it is not a linear equation इन्टू वरियबल यह linear equation इन्टू वरियबल यह भी नहीं है अगर केवल 5 होता तो linear equation इन्टू वरियबल होता तो आज के introduction में सिर्फ मैंने यह बताया कि कौन सा linear equation इन्टू वरियबल है और कौन सा linear equation इन्टू वरियबल नहीं है तो students एक और खास बात में इसमें समझाना चाहता हूँ जैसे पहली equation आपने देखा 2x plus 3y plus 4 equal to 0 अब इसमें पूछा जाए कि a की value कितनी है तो नाव a equal to 2, b equal to 3, c equal to 4 और इसमें पूछा जाए तो a equal to 1, b equal to minus 1, c equal to 5 इसमें पूछा जाए a equal to 2, b equal to 5, c equal to 0 In this question, a equal to 1 by 4, b equal to 1 by 3 and c equal to 5.